Welcome friends, आज हम लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। Sidhu kanhu Murmu university जो Dumka है, इसके रिज़ल्ट की बात हम लोग करेंगे। यूजी और पीजी की जो रिज़ल्ट है वो जारी की गई है, अवेलेबल है। तो how to check result, आज की इस वीडियो में हम लोग इसी पर बात करेंगे। स्टेप बाय स्टेप सभी कुछ आपको बताएंगे, आप ध्यान से इसको देखिएगा। साथ ही साथ अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि आपके यूनिवर्सिटी साथ ही साथ अदर किसी भी यूनिवर्सिटी से जुड़ी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे इस चैनल पे मिलती है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोगों को करना क्या है, हमने क्या किया, आपको क्या करना है कि गूगल क्रोम ब्राउज़ पे जाके skmu.ac.in search कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ ये लोगो है और ये आपका यूनिवर्सिटी का नेम है, ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है यूनिवर्सिटी का। हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अगर आपका मोबाइल जो है वो रोटेट है या फिर आप डेस्कटॉप साइट पे करके रखे हैं फ़ोन को, तो इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, नहीं तो इस तरह से आपका लाइन बाय लाइन यहाँ पे दिखेगा। तो आपको देखना क्या है कि एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट वाला ऑप्शन देखना है। यहाँ पर होम है, अबाउट है, एडमिनिस्ट्रेशन, एकेडमिक, एडमिशन, सभी कुछ है यहाँ पर दिया गया है। तो हम लोगों को करना क्या है, एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन को देखना है। इस एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन को क्लिक करने के बाद इस तरह का कुछ दिखेगा आपको। यहाँ पर ऑप्शंस दिखेंगे। यहाँ पर देखिए exam form, admit card, result, यहाँ पर सारा कुछ है। तो हम लोगों को करना क्या है, रिजल्ट देखना है। तो रिजल्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने रिजल्ट पर क्लिक किया तो देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर दिख गया और जो भी आपकी जो है अवेलेबल रिजल्ट होगी वहाँ वो यहाँ पर शो कर जाएगी। Result of PG semester 3 20 से 22 का जो सेशन है और result of UG semester 3 20 से 23 का जो सेशन है, ये दो सेशन का आपका यहाँ पर रिजल्ट जो है अवेलेबल है। लोग चेक कैसे करेंगे, तो स्क्रॉल करके आपको नीचे करना है। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपको देखिए दो अवेलेबल है, पीजी और यूजी का अवेलेबल है। आपको अगर पीजी का जानना है तो आप इसको टिक कर लीजिए, अगर यूजी का जानना है तो आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। तो पीजी सेलेक्ट हो गया। अब हम लोगों को सेमेस्टर सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर एक ही सेमेस्टर का है, सिर्फ सेमेस्टर थर्ड का है, तो हम सेमेस्टर थर्ड को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे।
नेक्स्ट आपका आता है स्ट्रीम। स्ट्रीम पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस है, आपकी जो स्ट्रीम है आप उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ पर। तो आप कोई भी एक साइंस स्ट्रीम सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद यहाँ पर रोल नंबर फिलअप करने का ऑप्शन आएगा, रोल नंबर भर दीजिएगा। नेक्स्ट आपको रजिस्ट्रेशन नंबर का आपका ऑप्शन आएगा, यहाँ पर रोल नंबर फिल कीजिएगा, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, और उसके बाद आपको यहाँ पर गेट रिजल्ट दिख रहा होगा, इस गेट रिजल्ट पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ ही आपको रिजल्ट शो हो जाएगा। I hope friends आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी तरह से बने रहिए हमारे साथ। नेक्स्ट वीडियो आपके बहुत जल्द अपडेट होने वाली है। Thank you so much. Subscribe कीजिए।